गाइज ये है Infinix Note 40 एंड ये वाला स्मार्टफोन मैंने सेवन डेज पहले फ्लिपकार्ट से सेवनटीन थाउजेंड रुपीज़ का ऑर्डर किया था। एंड गाइज ये वाले स्मार्टफोन को मैं पिछले सात दिन से यूज़ कर रहा हूँ। तो इस स्मार्टफोन के अंदर काफ़ी सारे फीचर्स हैं जो मैंने एक्सप्लोर किए हैं। तो आज की इस वीडियो में मैं आपको इसका कंप्लीट Review देने वाला हूँ, इसके फीचर्स कैसे काम करते हैं एंड कौन-कौन से अच्छे फीचर्स हैं एंड इसकी जो स्पेसिफिकेशन है क्या उस पर ये खरा उतरता है एंड गाइस क्या इसमें दिक्कतें हैं, सारी चीज़ें एक छोटी से छोटी चीज़ भी मैंने एक्सप्लोर की है। तो आज की इस वीडियो में मैं आपको इसका कंप्लीट Review देने वाला हूं। तो भाई क्या करना है, आपको वीडियो को कंप्लीट वॉच करना है। इस स्मार्टफोन के Review के बारे में मैं अभी एक से दो मिनट के बाद आऊंगा, बट उससे पहले मैं आपको इसके बेस्ट Ui Features के बारे में बता देता हूं। इसमें आपको ऑलवेज ऑन Display का ऑप्शन मिलता है विद कस्टमाइज टेक्स्ट। जैसे मैंने यहाँ पे लिख रखा है SAHIB NOOB, ये कस्टमाइज टेक्स्ट है और ये ऑलवेज ऑन Display पे सेट है। उसके अलावा आप यहाँ पे डिफरेंट थिंग सेट कर सकते हो, जैसे एनालॉग्स या फिर और भी बहुत सारी चीजें आप ऑलवेज ऑन Display पे सेट कर सकते हो। एंड इसमें आपको मिलता है dynamic bar, it is like Apple dynamic island and this is a very cool animation. जब आप अपने फेस से अनलॉक करोगे इस फोन को तो आपको एनिमेशन आता है एंड अगर आप कॉल पे बात कर रहे हो तब आपको स्क्रीन पे एनिमेशन दिखाता है इस डायनेमिक बार में। एंड अगर आप वॉइस रिकॉर्ड कर रहे हो तब भी आपको एनिमेशन आएगा। एंड चार्जिंग के टाइम पे भी जब आप चार्जर पे लगाओगे इस स्मार्टफोन को तो डायनेमिक बार में एक कूल एनिमेशन आता है। And in this smartphone also have kids mode. अगर आपके घर में कोई बच्चा है या फिर आप अपने छोटे नन्हे मुन्ने बच्चे को ये फोन यूज करने के लिए देते हो तो आप किड्स मोड पे शिफ्ट करके दे सकते हो। इस स्मार्टफोन में अगर आप ब्राइटनेस को जीरो टू हंड्रेड करोगे तो ये एकदम स्मूथली जाता है। ऐसा नहीं है कि अगर आप जीरो टू हंड्रेड या फिर थाउजेंड लेके जा रहे हो तो एकदम से चला जाएगा, ये स्मूथली जाता है अगर आप जीरो टू हंड्रेड जा रहे हो या फिर हाई टू लो पे आ रहे हो। एंड गाइस क्विकली मैं आपको बता देता हूं इसके बॉक्स में आपको क्या मिलता है। एक wireless magnetic charger, smartphone charger, data cable, sticker and cover आपको इसके बॉक्स में मिल जाता है। एंड राइट साइड में गाइस आपको मिलेगा volume up down button, power on off button and left side में आपको मिलेगा सिम स्लॉट्स खाली, बाकी पूरा क्लीन है। अप साइड में एक speaker sound by JBL, IR blaster and एक noise cancellation mic. Down side में आपको एक और माइक मिल जाता है and USB type C charging port, एक स्पीकर मिल जाएगा। फ्रंट साइड में हमारा Display, सेल्फी Camera और in display fingerprint sensor and back side में triple camera setup with flash light and halo active light and इसकी जो बैक है वो डिफरेंट लाइट के साथ कलर चेंज करती है। गाइज इसमें जो सिम स्लॉट है उसमें आपको मेमोरी कार्ड का ऑप्शन मिलता है विद डुअल सिम। हाँ, इसमें आपको ई सिम का सपोर्ट नहीं मिलता है। एंड एक छोटी सी चीज़ है जो मुझे लगा आपको बतानी चाहिए। अगर आप देखोगे ऊपर की साइड में इसमें एक स्पीकर है, तो इन्होंने ना प्रोमो किया है ब्रांडिंग साउंड बाय JBL, और ये वैसे तो ब्रांडिंग है बट मुझे प्रोमो लग रहा है। This is my personal opinion. उसके अलावा अगर आप इसकी बैक को ध्यान से देखोगे तो आपको एक माइनर सा रेक्टेंगल दिखेगा जो बेसिकली गाइज ये वायरलेस चार्जिंग के लिए है एंड ये इजी विजिबल हो जाता है। अब मुझे ये नहीं पता बाकी के जो स्मार्टफोन होते हैं वायरलेस सपोर्ट करने वाले उनमें भी ऐसे कुछ विजिबल होता है या नहीं होता। आईफोन में तो नहीं होता बिकॉज उसका जो एप्पल लोगो होता है वहां से वो वायरलेस चार्जिंग को सपोर्ट करता है। और हाँ, इसकी बैक में आपको एक माइनर सा रेक्टेंगल दिख जाता है। एंड गाइज इसका जो माइक है वो प्रॉपरली वर्क करता है। हाँ, इस स्मार्टफोन के अंदर आपको दो माइक मिल जाते हैं। अपर साइड का जो माइक है वो नॉइस कैंसिलेशन माइक है एंड डाउन साइड में आपको इसको माइक मिलेगा जो कि प्रॉपरली वर्क करता है। बात करूं मैं इसके स्पीकर की, तो इसके स्पीकर जो है वो ऑन कॉल अच्छे से साउंड नहीं आता है, मतलब मुझे ऐसा लगा कि थोड़ा कम साउंड आ रहा है। बाकी वीडियोस वॉचिंग करते टाइम या फिर म्यूजिक सुनते time it is good and average. And guys इसकी जो वायरलेस चार्जिंग है विदाउट कवर अच्छे से काम नहीं करती है, मतलब ऐसे ये स्लिप सा होता रहता है, उसके जो मैग्नेट है इसका उस पे से स्लिप होता रहता है। एंड अगर आप इस पे कवर लगा दोगे तो अच्छे से काम करता है इसका वायरलेस चार्जिंग, क्योंकि गाइज मुझे आदत है विदाउट कवर फोन यूज करने की, तो वायरलेस चार्ज करना इसको थोड़ा डिफिकल्ट हो जाता है। एंड इसका जो फेस अनलॉक है वो प्रॉपरली वर्क करता है, इवन लो लाइट में भी इसका जो फेस अनलॉक है वो काफी अच्छे से काम करता है। मैंने डिफरेंट पैलेस पे इसको यूज किया है और ऐसे कुछ प्रॉब्लम नहीं आई है फेस अनलॉक करते टाइम। इवन इसका जो फिंगरप्रिंट सेंसर है वो भी काफ़ी अच्छे से काम करता है। मैंने मेरे उंगलियों पे थोड़े डस्ट वगैरह लगे हुए थे तब भी इसका जो फिंगरप्रिंट है वो अच्छे से वर्क करता है। फेस अनलॉक में या फिर फिंगरप्रिंट अनलॉक में कोई प्रॉब्लम नहीं होती है। एंड एक मिनी सा फीचर है जो मैं आपको यहाँ पे इंक्लूड करना चाहता हूँ। इसका जो नोटिफिकेशन बार है और स्टेटस बार है, जब आप स्लाइड करोगे ऊपर से नीचे तो स्टेटस बार ओपन हो जाता है एंड वही ड्यूरिंग स्टेटस बार ओपन आप नोटिफिकेशन बार को भी वहीं से ओपन कर सकते हो। ये एक मिनी सा फीचर था जो मैंने आपको बता दिया। वैसे वीडियो पसंद आने पर आप लाइक बटन दबाकर सब्सक्राइब भी कर सकते हैं। एंड गाइस इसमें आपको मिलता है 6.78 इंचेस का full HD plus AMOLED display with 2K resolution and 120 hertz refresh rate. On YouTube आप 4K HDR videos देख सकते हो एंड कलर्स आर एवरेज, मतलब उतने कुछ बेटर भी नहीं है, बट हाँ ठीक है, इसकी Display के जो कलर्स हैं वो एवरेज हैं। एंड हाँ, नेटफ्लिक्स में आपको एचडीआर सपोर्ट नहीं मिलता है। एंड इसमें आपको ट्रिपल कैमरा सेटअप मिलता है, 108 मेगापिक्सल का मेन लेंस है, plus two megapixel plus two megapixel. And guys in this smartphone major highlight है इसका ट्रिपल कैमरा सेटअप, क्योंकि अभी हम कैमरे को टेस्ट करने वाले हैं तो वीडियो को कंटिन्यू वॉच करते रहना। एंड इसके कैमरे में काफी सारे फीचर्स हैं, बट पर्सनली मैंने इससे काफी सारे फोटोज क्लिक किए हैं। एंड अगर आप यहाँ पे स्क्रीन पे देख रहे होंगे तो काफी सारे फोटोज मैंने इससे क्लिक किए हैं। एंड अगर मैं बात करूँ यहाँ पे पोर्ट्रेट मोड की, तो इसका जो पोर्ट्रेट मोड है वो प्रॉपरली वर्क करता है। अगर बात करूं मैं फोटोज की, तरह तरह की मैंने फोटोज इससे क्लिक किए हैं एंड अलग अलग सिचुएशन पे मैंने क्लिक किए हैं, वन एक्स पे, टू एक्स पे, बाकी सारी ऑब्जेक्ट की, ह्यूमन की मैंने काफ़ी सारी फोटोज क्लिक किए हैं। तो इन पोर्ट्रेट मोड इसका कैमरा अच्छे से वर्क करता है, बट हाँ अगर आप इसकी फोटोज को जूम करोगे तो क्वालिटी में आपको पिक्सलेट होते हुए दिखाई देंगे, मतलब क्वालिटी थोड़ी अच्छी नहीं आएगी अगर आप फोटोज को जूम करते हो। Also have in this smartphone camera स्काई शॉप मोड, जिसके रिजल्ट काफ़ी औसम है। अगर आप देखोगे, मैं आपको दिखा दे रहा हूँ भाई, इस मोड में आप काफ़ी मस्त वाले फोटोज क्लिक कर सकते हो एंड ये भी पर्सनली मेरे को काफ़ी सही लगा। एक और मोड है ए आर शॉट, जिससे कि आप कुछ ऐसे फोटोज क्लिक कर सकते हो।
एंड आप यहाँ पे कुछ इस तरीके से वीडियो भी रिकॉर्ड कर सकते हैं ए आर शॉट के अंदर।
एंड इस स्मार्टफोन में आप 2K thirty F P S and one eighty P sixty F P S both कैमरे से रिकॉर्ड कर सकते हो, मतलब फ्रंट एंड बैक दोनों कैमरे से इस वाली सेटिंग पे वीडियो रिकॉर्डिंग कर सकते हो।
सो, ये इसकी वीडियो रिकॉर्डिंग है, फ्रंट कैमरे से आप देख सकते हो और माइक, इसकी ही माइक से आवाज़ आ रही है। एंड अब है one eighty P sixty F P S और टू के में हम इससे बस थर्टी एफ पी एस तक रिकॉर्ड कर सकते हैं, बट थर्टी सिक्सटी एफ पी एस हम वन एट्टी पी पे रिकॉर्ड कर सकते हैं। और इसकी माइक क्वालिटी कैसी है कमेंट करके बताना। गाइज ये है टू के थर्टी एफ पी एस इसके मेन कैमरे से, मतलब बैक कैमरा जो है, और आवाज़ आप सुन सकते हो, मुझसे थोड़ा सा मतलब दो तीन मीटर की दूरी पे है Camera. गाइज अभी हम देखते हैं इसका स्टेबलाइजेशन कैसे काम करता है और आप चेक कर सकते हो अगर आप मूवमेंट में रिकॉर्ड कर रहे हो तो कैसा आउटपुट आपको मिलेगा।
इस स्मार्टफोन के अंदर आपको अलग से फिल्म मोड मिल जाता है, जहाँ पे आप डिफरेंट डिफरेंट फिल्टर सेट कर सकते हो एंड आपको नाइट मोड भी इसमें आपको मिल जाता है, जैसे कि यहाँ पे आप फोटोज देख सकते हो। और इसका नाइट मोड भी अच्छे से वर्क करता है, बट हाँ जब मैंने इससे सेल्फी क्लिक की तो उतना कुछ खास क्वालिटी मुझे दिखा नहीं। एंड गाइज इसमें मिलता है आपको OS Android 14 and MediaTek Dimensity 7020 octa core processor, जिसको अभी हम बीजीएमआई में टेस्ट करने वाले हैं। एंड मैंने इसमें अंतुतु बेंचमार्क भी चेक किया है, जो कि four lakh eighty six thousand something उससे कुछ ऊपर था। एंड बीजीएमआई में ये एचडीआर सपोर्ट नहीं करता है, मतलब मैक्सिमम जो सेटिंग है वो एचडी सपोर्ट है और मैक्स एफपीएस को भी सपोर्ट नहीं करता है। और मैं सच बताऊं, जब मैं इसमें बीजीएमआई खेल रहा था ना भाई, मेरे को ना ऐसे सामने नॉइस नॉइस सी दिख रही थी और बीजीएमआई खेलते टाइम इसकी Performance बिल्कुल ही मतलब बैड भाई, डिसअपॉइंटेड Performance के मामले में मैं इसको माइनस में तो नंबर दे सकता हूं, बट हाँ टेन आउट ऑफ वन भी नहीं दे सकता। इसमें 5000 थाउजेंड एम एच की Battery है जो कि 33 चार्जिंग वोट को सपोर्ट करती है एंड हाँ 15 वोट वायरलेस चार्जिंग को भी सपोर्ट करता है। एंड चार्जिंग करते टाइम आपको एनिमेशन दिखता है जिसको आप चेंज कर सकते हो and it is not effective like charging but you can change. So guys this is a review after seven days about Infinix Note 40 and video का कोई भी पार्ट पसंद आए तो प्लीज लाइक करना। So see you in the next video, bye.